हाय दोस्तों, welcome back to my channel. आपका स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पे। आइए मैं आप आप लोग के साथ मालपुए की रेसिपी विद रबड़ी शेयर करने जा रही हूँ। मेरी रेसिपी पे बनी रही है। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इधर मैंने रबड़ी की तैयारी करनी शुरू कर दी है। आधा लीटर दूध लिया है, फुल फैट क्रीम दूध है। इसको हम, इस दूध से हम रबड़ी बनाएंगे दोस्तों। तो चलिए इधर ले लिए मैंने कढ़ाई। इधर आधा चम्मच हम डालेंगे इसमें घी, ताकि हमारी रबड़ी जो है या दूध नीचे तले पे हमारे चिपके ना कढ़ाई के। ठीक है, इधर डाल दिया घी। घी डालने के बाद इस दूध को हमें हम डाल देंगे, क्योंकि हम रबड़ी जो बनाएंगे दोस्तों इससे हम मालपुए में भी यूज़ करेंगे और रबड़ी तो रखेंगे ही ऊपर से गार्निश करने के लिए। थोड़ी सी रब, रबड़ी मालपुए के ऊपर अच्छी लगती है, टेस्टी लगती है। सो देखिए मैंने ये धीरे से पकने के लिए रख दिया है। इसको साइड में रख देंगे दोस्तों। इधर हम चाशनी की तैयारी कर लेंगे। एक कप ले लिए मैंने चीनी और हाफ कप लेना है पानी। मैंने चाशनी कम बनाई थी दोस्तों, आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियो अगर देखी है, आटे के गुलाब जामुन मैंने शेयर किए थे आप लोगों के साथ, उसकी चाशनी बची हुई थी, सो मैंने इसमें यूज़ कर ली है वो चाशनी। इधर थोड़ा सा दूध डाला था कि चाशनी हमारी अगर गंदी हो तो जो भी गं, गंदा निकलता है इसमें चाशनी में वो ऊपर आ जाए, लेकिन ऐसा कुछ निकला नहीं था, चीनी हमारी साफ़ थी दोस्तों। इधर देखिए कुछ भी ऐसा नहीं है इसमें, आया ही नहीं ऊपर निकल के। अगर चीनी गंदी होती है ना दोस्तों तो काला काला सा निकलता ना, इम्प्योरिटीज़ जो भी होती हैं वो निकल के आती हैं बाहर। सो इधर चाशनी डाल दी है हमने अपनी बची हुई। इसमें इलायची भी थी आपके पास आ, मैंने फूड कलर डाला था दोस्तों। अगर फूड कलर ना हो आप लोगों के पास, केसर के धागे हैं, डालना चाहें तो वो डाल सकते हैं। मेरे पास फूड कलर रखा था तो मैंने चुटकी चुटकी भर फूड कलर डाल दिया था। चाशनी में पहले से पड़ा था दोस्तों, जो पहले की रखी थी, मैंने अभी नहीं डाला है। इधर दूध में थोड़ा सा दूध हमारा गाढ़ा हो गया हल्का सा। इसमें क्या करेंगे, आधा कप मैंने लिया है मावा, इसको डाल देंगे आधा कप मावे को। फिर हम ले लेंगे मिल्क पाउडर दोस्तों, इसी कप से नाप के आधा कप मिल्क पाउडर ले लेंगे। ये देखिए, ये भी मैंने वो क्लिप स्किप हो गई थी, ऐड नहीं हो पाई है इसमें वीडियो में, मैंने वो भी डाला था, आधा कप मिल्क पाउडर भी डाला है इसमें, ताकि जल्दी से हमारी रबड़ी तैयार हो जाए, समय कम लगे। ये देखिए अभी है थोड़ा सा रबड़ी में, बहुत ज़्यादा इसको गाढ़ी नहीं करनी है, मावे की तरह नहीं करनी है, थोड़ी इतनी रखनी है। आपको देखो मैं दिखाऊंगी कैसी इसकी थिकनेस रहती है जब बन जाएगी तब। ये देखिए बनने पे आ गई है दोस्तों, ये देखिए हल्का सा जो हमारा स्पून है, सर्विंग स्पून है, उस पर देखिए, करछुल पे हमारी देखिए उंगली से हम कर रहे हैं तो पता चल रही है ना, थोड़ा सा और कसर बाकी है, बस थोड़े से थोड़ी देर में और ये बन जाएगी, बन के तैयार हो जाएगी। देखिए हमारी बन के तैयार हो गई दोस्तों, ये देखिए। इसको थोड़ा निकाल लेंगे, आधा बाउल में हम अलग निकाल लेंगे सर्विंग के लिए। जब मालपुए बन जाएंगे तो इसको मालपुए के ऊपर से डालेंगे और इसको अलग साइड में रख देंगे ताकि ठंडी हो जाए। अभी गर्म है रबड़ी, इधर हम कढ़ाई वाली भी ठंडी कर लेंगे। इधर हमने ले लिया है एक मिक्सी का जार, इसमें क्या करेंगे, तीन इलायची ले लेंगे और एक कप गेहूं का आटा। हम लोग मालपुए गेहूं के आटे के बनाएंगे दोस्तों, आप मैदे के भी बना सकते हैं। मैंने गेहूं का आटा लिया था। इधर इलायची हम खोल के इसमें डाल देंगे, छिलका सहित नहीं डालना है, छिलका निकाल देना है इसका, खाली दाने डालने हैं इलायची के। तीनों इलायची छील के इसमें डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरी ज़रा सी भी वीडियो अच्छी लगे दोस्तों प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए, भूला करिए। वीडियो आप लोग देख लेते हैं, लाइक नहीं करते हैं, मुझे बहुत वो लगता है आप मेरी फैमिली मेम्बर्स हैं दोस्तों, प्लीज़ मेरा सपोर्ट करिए। ये देखिए आधा कप मैंने ले लिया, आधा कप से नहीं वन फोर्थ कप मैंने, दो चम्मच सूजी है थोड़ी सी ली थी, उसमें मैंने डाल दिया और ग्राइंड कर लेंगे, महीन अच्छे से पाउडर बना लेंगे इसका। बाउल ले लिया है मैंने, इसमें ये जो हमने पाउडर बनाया है आटे का और सूजी का, इसमें डाल देंगे। आप मैदे से भी बना सकते हैं दोस्तों, मैंने गेहूं के आटे से इसलिए बनाई थी कि बच्चों को ज़्यादातर मैं गेहूं का आटा ही पसंद करती हूँ, प्रेफर करती हूँ देना, मैं भी पसंद करती हूँ। मैदा हम लोग ज़्यादा नहीं खाते दोस्तों, क्योंकि मैदे में फ़ैट इतना होता है, बॉडी में इतनी ज़्यादा मतलब दिक्कतें हो जाती हैं। अभी तो खा लेंगे लेकिन बाद में दिक्कतें आती हैं। ये देखिए रबड़ी हमारी ठंडी हो गई है दोस्तों, तो इसमें से हम रबड़ी ढाई चम्मच हम रबड़ी जो सर्विंग स्पून जो हमारे पास है, जो करछुल हमारे पास है, इससे ढाई नाप के डालेंगे, मतलब पूरा डाल देंगे, वो हमने पूरी डाल दी है रबड़ी, ठीक है दोस्तों। इधर हम एक कप दूध ले लेंगे, इसमें इसको मिला लेंगे पहले। और ऐसी टेंशन की बात नहीं है अगर इसमें लम्स आते हैं, क्योंकि वो हमने रबड़ी डाली है तो रबड़ी में थोड़ा बहुत लम्स आते हैं। इसको फेंट लीजिएगा अच्छे से, थोड़ी देर रेस्ट करने से छोड़ दीजिएगा। मैंने रेस्ट नहीं कराया था, जल्दी से मैंने फेंट के बनाए हैं। ये देखिए मैंने दूध डाल दिया, एक कप दूध पूरा लग जाएगा। मैंने एक कप से थोड़ा कम लिया है, लेकिन एक कप लग जाता है। बाद में मैंने दो चम्मच तीन चम्मच दूध ऊपर से और डाला था, क्योंकि सूजी डाली है तो दोस्तों थोड़ा सा अगर रेस्ट करने रखेंगे तो वैसे भी सूजी फूलती है।
तो पेस्ट हमारी क्वांटिटी जो पेस्ट की होगी वो थोड़ी गाढ़ी हो जाती है रखने से। इधर अच्छे से फेंट लेंगे इसको। नहीं है विस्कर से फेंट लीजिए, हैंड ब्लेंडर से फेंट लीजिए। ये देखिए विस्कर से फेंट सकते हैं दोस्तों। इस तरह से अच्छे से फेंट लीजिए और देख लीजिएगा इसकी कैपेसिटी, मतलब सॉरी दोस्तों, इसकी क्वांटिटी कितनी रह गई है। ये देखिए इस, इस तरह से क्वांटिटी, मतलब बहुत ज़्यादा गाढ़ी ना रखिएगा, बहुत ज़्यादा पतली भी ना रखिएगा। मालपुए हमारे, क्योंकि मैंने थोड़ी सी, थोड़ा सा मैंने क्या किया था, दूध मुझसे जो दो चम्मच ज़्यादा पड़ गया था वो नहीं डालना चाहिए था। मुझे लगा था कि थोड़े पतले बन गए थे तो मतलब फैल रहे थे कढ़ाई में। फिर मैंने थोड़ा सा आटा, अगर ऐसा कुछ हो तो थोड़ा सा आटा आप इसमें एक चम्मच दो चम्मच मिला लीजिएगा, एक चम्मच मिला लीजिएगा तो उससे अच्छे से हमारे मालपुए अच्छे से गोल गोल बनेंगे, फिर इधर उधर नहीं कढ़ाई में फैलेंगे। ये देखिए मैंने बनाया है, पहला कढ़ाई में चिपक गया था दोस्तों, ये देखिए चिपक गया है। तो आप ऐसी गलती ना कीजिएगा, नॉ नॉन स्टिक कढ़ाई लीजिएगा। मैंने लोहे वाली कढ़ाई में ही मैंने थोड़ा सा घी लिया था, क्योंकि घी बाद में तो वैसा हो जाता है सेकते सेकते, इसलिए मैंने ज़्यादा घी नहीं लिया था। इसको धीरे से पलटेंगे, बस ज़्यादा कलर नहीं करना है इसका, हल्का लाइट गोल्डन ब्राउन हल्का सा हो जाए। ये देखिए कितने अच्छे से सिक गए हैं। इनको हम ऐसे ही सेकते सेकते सारे निकाल लेंगे। कुछ छोटे बनाए मैंने, कुछ बड़े बनाए, जैसे जैसे आपको पसंद हो उतना बड़ा साइज़ रखिए। इस तरह से बना लेंगे सारे मालपुए हम, ठीक है। और घी में सेकना प्रेफर करिएगा, घी में ज़्यादा अच्छा, मुझे घी में ही अच्छा लगता है सेकना। जलेबी है और या तो मालपुए हैं, ये सब घी में, मिठाई कोई भी हुई घी में ही अच्छी लगती है दोस्तों। रिफाइंड ऑयल नुकसान करता है, आप लोग जैसा पसंद करिए, रिफाइंड में अगर बनाना चाहे तो रिफाइंड में बना सकते हैं दोस्तों। बाकी ये घी में ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, घी में इसका स्वाद अच्छा आता है। ये देखिए मैंने ये इधर सेक के निकाल लिया है, मैंने फिर दूसरा स्टार्ट किया डालना। ये देखिए मैंने चार पांच सेक लिए थे दोस्तों, ये लास्ट का दिखा रही हूँ मैं आपको क्लिप। बहुत सारे ऐसे मैंने सेक के रख लिए थे। ये देखिए छोटे छोटे बनाए, कुछ बड़े बनाए थे। इस तरह से ये देखिए ये देखिए मैंने आपको दिखाया चाशनी में डाल के गोल गोल छोटे छोटे इस तरह से सर्व करके दिखाया दोस्तों। आप लोगों को मेरी वीडियो दोस्तों कैसी लगी है प्लीज़ पसंद आई हो, अच्छी लगी हो मेरी वीडियो ज़रा सी भी प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। एंड कमेंट ज़रूर करिएगा आप लोगों को मेरी रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों प्लीज़ सपोर्ट करिएगा मुझे। बाय बाय दोस्तों, thank you दोस्तों।